दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ।
अच्छा, ये कहानी किस बारे में है? ज़रा बतलाओ तो।
एक बार की बात है, एक गांव में एक सर्कस ट्रेनर रहता था जिसका नाम सुरेश था। सुरेश के पास एक शेर था। इस शेर की ट्रेनिंग सुरेश ने इस तरीके से करी थी कि वह शेर कभी भी किसी इंसान या जानवर को परेशान नहीं करता था और सभी के साथ अच्छे से रहता था।
अच्छा।
सुरेश के शेर की ये बात धीरे धीरे सारे गांव में फेमस हो गई और आसपास के सभी लोग उस शेर को देखने आने लगे। कुछ टाइम बाद दूसरे गांव से भी लोग सुरेश के शेर को देखने आने लगे।
क्या हुआ रिया?
एक बार एक पापा और उसका बेटा उस गांव के पास से गुजर रहे थे। उस बच्चे का नाम राजू होता है। तभी राजू ने अपने पापा से पूछा कि पापा, ये तो वही गांव है ना जहां वो शेर रहता है, जो शेर कभी किसी इंसान को परेशान नहीं करता है और सभी इंसान के साथ अच्छे से रहता है। तो राजू के पापा राजू को बताते हैं कि हाँ बेटा, ये वही गांव है जहां वो शेर रहता है। अच्छा, फिर क्या हुआ?
अच्छा, फिर क्या हुआ?
ये बात जान के राजू अपने पापा से कहता है कि पापा, मुझे भी उस शेर को देखना है कि वो कैसा है। तो राजू के पापा अपने बेटे को उस शेर को दिखाने के लिए ले जाते हैं। राजू उस शेर को दूर से ही देख रहा होता है और कहता है कि पापा, ये शेर तो बहुत अच्छा है और किसी से कुछ कह भी नहीं रहा है।
अच्छा।
हाँ, थोड़ी देर बाद शेर को दूर से देखने के बाद राजू अपने पापा से कहता है कि पापा, क्या मैं इस शेर को पास से जाकर देख सकता हूँ? राजू के पापा राजू को हाँ कर देते हैं और तभी राजू भागकर शेर के पास चला जाता है और पूछता है कि पापा, क्या मैं इस शेर को छू सकता हूँ? तो उसके पापा उसे इस बात पर भी हाँ कर देते हैं।
फिर क्या हुआ?
थोड़ी देर बाद देखते ही देखते राजू ने शेर को परेशान करना शुरू कर दिया। राजू कभी शेर की पूंछ खींचता तो कभी उसे मारकर भाग जाता।
फिर शेर ने कुछ नहीं किया?
सुनो तो, राजू के ऐसा करने पर आसपास के सभी बच्चे भी शेर के साथ ऐसे ही करने लगे और वो बच्चे रोज आकर शेर को परेशान करने लगे। सुरेश शेर की ये हालत देखता है और अपने शेर से कहता है कि तुम्हें जो बच्चा परेशान करते हैं तो तुम उनसे कुछ कहते क्यों नहीं हो? इस बात के जवाब में शेर सुरेश से कहता है, मालिक, मेरी बचपन से इस तरीके से ट्रेनिंग हुई है कि मेरे कभी ख्याल में भी किसी को परेशान करने का नहीं आता है। शेर हमेशा अष्टांग योग के प्रिंसिपल अहिंसा को फॉलो करता है और उसी के साथ अपनी जिंदगी जीता हुआ आया है। शेर तो बहुत समझदार लगता है।
हाँ शेर की ये सारी बातें सुनने के बाद सुरेश शेर को समझाता है कि मैं मानता हूँ अहिंसा सबसे बड़ा धर्म है, पर तुम्हें ये भी पता होना चाहिए कि इंसान अपनी और अपने धर्म की रक्षा करने के लिए हिंसा कर सकता है। सुरेश की ये बात शेर को समझ में आ जाती है और अगले दिन वो बच्चा शेर को परेशान करने आते हैं तो शेर उन बच्चों पर ज़ोर से गुर्राता है। शेर के गुर्राने पर वो सभी बच्चे डर कर भाग जाते हैं और फिर कभी वो उससे परेशान करने नहीं आते हैं। फिर क्या हुआ? उस दिन के बाद से शेर अपनी ज़िंदगी वापस से अहिंसा के साथ जीने लगे लगा। शेर की इस बात से वो बच्चे भी अहिंसा को सीख जाते हैं और तब से सभी बच्चों ने किसी को भी परेशान करना बंद कर दिया और सभी खुशी खुशी रहने लगे। तो हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है? तो दोस्तों, हम सभी लोगों को हमेशा अहिंसा के साथ अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए और कभी अपने ख्याल में भी किसी इंसान का बुरा नहीं सोचना चाहिए।